हेलो एवरीवन, चर्चा चल रही थी सही सोच पर। जी हाँ, सही सोच। सही सोच निर्मित होती है, सही सोच बनती है हमारे ज्ञान के आधार पर और हमारे विवेक के आधार पर, जिसको आप कहते हैं नॉलेज एंड विजडम। और नॉलेज एंड विजडम जिन तीन पिलर्स के आधार पर क्रिएट होता है वो है देखना, सुनना और पढ़ना। हम क्या देखते हैं, क्या सुनते हैं और क्या पढ़ते हैं। तो आज मैं आपके थर्ड एक्शन पे कंसंट्रेट करने जा रही हूँ, उसी पर चर्चा करने जा रही हूँ, और वह तीसरा एक्शन है पढ़ना। जी हाँ, पढ़ना। एक स्टूडेंट था, वो जिस स्कूल में पढ़ता था वहाँ हर छात्र उसकी हंसी उड़ाता था। इवन यहाँ तक कि उसके टीचर्स भी उसकी हंसी उड़ाते थे, कभी उसके कपड़ों को देख के, कभी उसके बिहेवियर को देख के। इतना तंग आ गया, सोचने लगा कि मेरी ज़िंदगी किस काम की है कि मेरे सारे लोग हंसी उड़ाते हैं। तो उसने सोचा क्यों ना एक काम करूं, मैं इन स्कूल वालों को ही सबक देता हूं और मैं फांसी लगा लेता हूं। उसने ऐसा निश्चय किया और देखने लगा कि किस दिन उसके जो प्रिंसिपल हैं वो ना आए और कैबिन खाली हो। एक दिन उसके प्रिंसिपल नहीं आए। दिन में चुपके से जाके उनके रूम में बैठ गया और रात होने की रास्ता देखने लगा कि जैसे ही रात होगी वो फांसी लगा लेगा। अब बैठा बैठा बोर हो रहा था। इतने में उसे एक पुस्तक पड़ी मिली वहाँ। जनरली वो पढ़ता नहीं था पुस्तक, परंतु उसे लगा कि टाइम काटना है, क्या करूँ रात तक। उसने वो किताब उठाई और उसमें पढ़ने लगा। उस किताब में एक शीर्षक था, क्या करें क्या ना करें। उसके अंतर्गत उसने पढ़ा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इतने निकम्मे होते हैं कि ज़िंदगी से ही हार मान जाते हैं। इन जैसे लोगों से तो घटिया लोग हो ही नहीं सकते जो अपनी ज़िंदगी को ही ख़त्म करना चाहते हैं। ऐसा पढ़ के उसे लगा कि लोग मेरी बाहर तो हंसी उड़ाते ही हैं, अब तो ये पुस्तक भी हंसी उड़ाने लगी, और उसे बड़ा दुख हुआ। बाद में उसने अपना ये इरादा छोड़ दिया और उसने फांसी नहीं लगाई। मैं जिनके बारे में आपको बता रही हूँ, मैं उनका नाम तो नहीं बताऊंगी, परंतु ये ज़रूर बताऊंगी कि आगे जाकर उन्होंने लॉ किया, उन्होंने काफ़ी उच्च पदों पर वो आसीन भी रहे और उसके बाद देश की सेवा भी उन्होंने बहुत बड़ी उम्र तक की। तो मेरे कहने का मतलब समझें कि पुस्तकें वो हैं जो आपकी ज़िंदगी की दिशा बदल सकती हैं, आपकी ज़िंदगी में आमूलचूल परिवर्तन कर सकती हैं। तो Reading की हैबिट ज़रूर रखें। Reading करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि आज जबकि ये जो तेज़ी से भागती दौड़ती दुनिया है, इसमें कहीं ना कहीं जो जानकारियाँ हैं वो बाइट्स में सिकुड़ कर रह गई हैं, और जो बाइट्स में सिकड़ी हुई जानकारियाँ हैं इन्होंने लिखित साहित्य को बहुत प्रभावित किया है।
लिखित साहित्य की तरफ मुड़ें। पुस्तकें वो दोस्त हैं, वो साथी हैं आपका जिसकी तलाश आपको हमेशा होती है कि मुझे एक सच्चा साथी मिले, वही पुस्तकें हैं। आप उनको अपना दोस्त बनाएं। आपको पता है अल्बर्ट आइंस्टीन जिनका नाम इतना फेमस है, जिन्होंने इतने बड़े-बड़े आविष्कार किए, उन्हें भी आठ साल की उम्र तक ये पता नहीं था कि उनका दिमाग कितना विकसित है। उनको, उनके एक बार उनके जो सर थे मैक्स टेल्म, उन्होंने उनको यूक्लिडियन ज्योमेट्री की बुक दी और उस बुक को पढ़ के उन्होंने ना जाने क्या-क्या यूनिवर्स के बारे में इमेजिन किया और बाद में उसको आविष्कार के रूप में आपके सामने भी रखा। तो कहने का मतलब समझें कि जो मैंने स्टार्ट लिया कि आप अर्ली मॉर्निंग का एहसास करें, उस पॉजिटिविटी को लें, मेडिटेशन करके अपनी पूरी एनर्जी को कॉन्सेंट्रेट करें और साथ में आप जिसको भी फॉलो करते हैं आप उसका, उसकी बुक का एक पेज मॉर्निंग में अवश्य पढ़ें। क्यों? क्योंकि वो एक पेज आपको पूरे दिन, पूरे दिन आपकी परिस्थितियों से लड़ने की प्रेरणा दे सकता है। और आज जबकि हम सब जान रहे हैं कि माना कि समाचार पत्र पढ़ना, न्यूज़ पढ़ना, न्यूज़ देखना बहुत आवश्यक है, मोबाइल आदत बन चुकी है, सुबह उठते हैं सबसे पहले मोबाइल हाथ में होता है, परंतु कोशिश करें कि जब हम सुबह उठें तो हम मोबाइल नहीं, कोई न्यूज़ नहीं, हम सिर्फ वो एक पेज पढ़ें जिसको हम फॉलो करते हैं। बस यही मेरा आपसे आग्रह है। तो जो तीसरा जो बेसिक कारक है जो आपकी सोच को बदल सकता है, सही सोच बना सकता है, वो है पढ़ना। जो अगले दो कारक बचे हैं उन पर हम डिस्कस करते हैं अगले अंक में। तब तक आप मेरा ये चैनल ज़रूर पसंद करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.